नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूँ प्रवीण बंसल और आज हम कर रहे हैं कक्षा बारहवीं अध्याय चार, साझेदारी फर्म का पुनर्गठन, जिसमें हम पढ़ेंगे किसी साझेदार की सेवानिवृत्ति के बारे में या उसकी मृत्यु के बारे में। जैसे कि अध्याय का नाम है साझेदारी फर्म का पुनर्गठन। पुनर्गठन किसी साझेदार के प्रवेश के कारण भी हो सकता है, उसकी सेवानिवृत्ति के हिसाब से भी, जिसको हम रिटायरमेंट भी कह सकते हैं, या साझेदार की मृत्यु के कारण भी। जब कभी किसी भी साझेदार का प्रवेश हो, रिटायरमेंट हो या मृत्यु हो, इन सभी चीजों के बाद जो भी साझेदारी अभिलेख बना हुआ था, अब उस अभिलेख को फिर से बनाना होगा। मतलब डीड को, पार्टनरशिप डीड को सभी साझेदारों को फिर से बनाना होगा। और अगर कोई पार्टनर रिटायर हो गया है, कोई साझेदार रिटायर हो गया है, तो अब जो बचे हुए साझेदार हैं अपनी नई शर्तों के हिसाब से अपनी आने वाली समय में साझेदारी फर्म को चलाते हैं। आज हम रिटायरमेंट के बारे में बात करेंगे। तो जैसे हम जानते हैं कि अगर किसी साझेदारी फर्म में तीन साझेदार हों, ए, बी और सी, इनका कोई ना कोई लाभ अनुपात रहा होगा, और अगर इनमें से एक साझेदार, मान लेते हैं सी, फर्म को छोड़ के चला जाता है, तो इनके लाभ अनुपात में कोई ना कोई बदलाव तो आएगा ही। जो मुनाफा, जो फायदा पहले तीन हिस्सों में बट रहा था, अब दो में बटेगा। तो यह हमारे अध्याय की पहली मांग है। तो चलिए सीखते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, आपके सामने एक प्रश्न है, मधु, नेहा, टीना लाभ का भाग पांच अनुपात तीन अनुपात दो में बांटते हुए साझेदार हैं। इनमें से नए लाभ के अनुपात तथा अभिलाभन अनुपात के बारे में गणना करनी है। जब मधु रिटायर हो, नेहा रिटायर हो या टीना रिटायर हो, तो देखते हैं यह लाभ अनुपात के अंदर कैसे बदलाव आता है। जैसे कि मैं पहले ही चर्चा कर चुका हूं, जो लाभ पहले तीन साझेदारों में बट रहा था अब दो में बटेगा। तो जाहिर सी बात है कि रहने वाले साझेदार, शेष साझेदार कुछ ना कुछ अभिलाभ लेने वाले हैं। तो देखते हैं जब मधु रिटायर हो तो क्या होगा।
मधु, नेहा, टीना, पाँच तीन दो, यह उनका पुराना लाभ अनुपात है। अब मधु रिटायर हो रही हैं, सेवानिवृत्त, अर्थात अब वह अपनी सेवाएँ देना बंद कर रहे हैं। तो इस तरह के सवाल में सबसे सीधी सीधी सी आपके पास बात दी हुई है कि मधु फर्म को छोड़ के जा चुकी हैं और नेहा और टीना तीन अनुपात दो के लाभ अनुपात में आने वाले समय में अपने लाभ और हानि को बांटेंगे। यह हुआ इनका नया अनुपात। परंतु प्रश्न ने आपसे पूछा है कि यदि यह साझेदार कोई लाभ ले रहे हैं तो वह भी बताइए। तो चलिए उसकी गणना भी कर ली जाए। जैसे कि आप देख सकते हैं, नेहा और टीना पहले पाँच तीन दो, मतलब अगर मैं नेहा और टीना की बात करूँ तो नेहा का हिस्सा था तीन बटे दस, यह उसका पुराना हिस्सा है और अब नए लाभ अनुपात के कारण उसका हिस्सा तीन बटे पांच है। इसी तरह से टीना का पुराना हिस्सा दो बटे दस है और नया हिस्सा दो बटे पांच। आप नए अनुपात में से अगर पुराना अनुपात घटा देंगे तो आप पाएंगे कि इन साझेदारों ने क्या लाभ कमाया, लाभ अनुपात में। चलिए देखते हैं। नेहा तीन बटे दस और टीना दो बटे दस, अर्थात इनका जो अभिलाभ अनुपात निकल कर आता है वह आया तीन बटे दो। तो यहां एक बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाती है कि यदि आपके पास कोई पुराना लाभ अनुपात हो, किसी साझेदार के फर्म में से चले जाने की बात हो, तो बचा हुआ जो अनुपात है वही अनुपात नया लाभ अनुपात होगा और अभिलाभ अनुपात भी वही होगा जिसको हमने एक उदाहरण के रूप में देखा। अब इसी तरह मैं नेहा और टीना इन दोनों के सेवानिवृत्त होने के बाद आपको अभिलाभ अनुपात भी बता सकूंगा और नया लाभ अनुपात भी। जैसे कि अब मैं चाहता हूं नेहा फर्म से रिटायर हो, तो आप मधु और टीना का नया लाभ अनुपात पांच अनुपात दो बता सकते हैं और अभिलाभ अनुपात भी। और तीसरे चरण में जैसे हम देख रहे हैं मधु, नेहा और टीना में से टीना के चले जाने पे मधु और नेहा का नया लाभ अनुपात भी पांच बटे तीन होगा और अभिलाभ अनुपात भी पांच बटे तीन होगा। तो चलिए अब चलते हैं अगले उदाहरण पे। अगला उदाहरण, अलका, हरप्रीत तथा श्रेया लाभ को तीन अनुपात दो अनुपात एक में बांटते हुए साझेदार हैं। अलका, हरप्रीत और श्रेया। अलका सेवानिवृत्त होती है, अलका रिटायर हो रही है तथा उसका भाग हरप्रीत तथा श्रेया द्वारा तीन अनुपात दो में ले लिया जाता है। देखिए, अलका का अनुपात तीन बटे छह, जिसको हरप्रीत और श्रेया को तीन अनुपात दो में दिया जाएगा। कहने का मतलब यह हुआ, अलका के अनुपात को तीन बटे दो में, अर्थात इसके हिस्से को पांच टुकड़ों में विभाजित किया जाएगा, जिसमें से तीन हिस्से हरप्रीत के होंगे और दो हिस्से श्रेया के। हरप्रीत नौ बटे तीस का लाभ कमाएंगे अपने अनुपात में और श्रेया छह बटे तीस अपने अनुपात में। अब इस जानकारी को प्राप्त करने के बाद हम पता लगाने जा रहे हैं बचे हुए साझेदारों का नया लाभ अनुपात। हरप्रीत और श्रेया, जैसे कि आप देख सकते हैं, पहले से दो बटे छः और एक बटे छः, यह उनका पुराना लाभ अनुपात है। अब जो भी इनका अभिलाभ इनको अलका के जाने से हुआ, इनके पुराने लाभ अनुपात में जोड़ दिया जाएगा और इससे प्राप्त होने वाला अनुपात बचे हुए साझेदारों की नई फर्म का नया लाभ अनुपात होगा। हरप्रीत उन्नीस बटे तीस और श्रेया ग्यारह बटे तीस, यह है इनका नया लाभ अनुपात। और नौ बटे छः अर्थात तीन बटे दो, यह है इनका अभिलाभ अनुपात। अब चलते हैं इसी तरह के अगले उदाहरण पर। प्रश्न कहता है, कुमार, लक्ष्य, मनोज और नरेश तीन दो एक चार अनुपात में अपने पुरानी साझेदारी फर्म चलाते हैं।
अब इसमें से रिटायर होने वाले साझेदार का नाम है कुमार। पुराने लाभ अनुपात के अनुसार तीन बटे दस के साझेदार हैं। प्रश्न के अनुसार इस तीन बटे दस को दो पुराने साझेदार, जिनका नाम है लक्ष्य और मनोज, तीन अनुपात दो में इस हिस्से को अपने पास रख रहे हैं, लक्ष्य और मनोज। मतलब नरेश को जाने वाले साझेदार के हिस्से में से कोई भी लाभ नहीं होगा। लक्ष्य और मनोज जो पुराने साझेदार हैं, जाने वाले साझेदार जिनका नाम कुमार है, उनके तीन बटे दसवें हिस्से के पाँच हिस्से करने वाले हैं, जिसमें से तीन हिस्से लक्ष्य रखेंगे और दो हिस्से मनोज। यह हुआ इनका अभिलाभ अनुपात नौ अनुपात छह या तीन अनुपात दो। अब बचे हुए साझेदार जिनका नाम है लक्ष्य, मनोज और नरेश। लक्ष्य, इनका पुराना अनुपात है दो बटे दस, मनोज इनका पुराना अनुपात है एक बटे दस और नरेश इनका पुराना अनुपात है चार बटे दस। लक्ष्य को जो लाभ हुआ वह है नौ बटे पचास, मनोज को जो लाभ हुआ वह है छह बटे पचास। इनके पुराने अनुपात में इन लाभों को जोड़ने के बाद जो अनुपात हमें प्राप्त होगा वह है हमारा बचे हुए साझेदारों का नया लाभ अनुपात। लक्ष्य उन्नीस बटे पचास, मनोज ग्यारह बटे पचास और नरेश को पाँच से गुणा करना होगा ताकि वह भी इनके अनुपात में प्रकट किया जा सके। अब यह लक्ष्य मनोज और नरेश का नया लाभ अनुपात है उन्नीस ग्यारह बीस, उन्नीस अनुपात ग्यारह अनुपात बीस। देखिए, इस प्रश्न को करने के लिए हमने एक चीज तो बहुत ध्यान से देखी कि ये जो एक बचा हुआ साझेदार है जिसका नाम है नरेश, यह किसी साझेदार के चले जाने के बाद भी किसी तरीके का अपने अनुपात में कोई लाभ नहीं पाता। इस प्रश्न को कराने की वजह आपको अगले चरण में ले जाने की तैयारी है, जिसका नाम है ख्याति।
जैसा कि आप जानते हैं, जब कभी तीन या ज़्यादा साझेदार या दो या ज़्यादा साझेदार एक फर्म में कार्यरत हैं तो उन सभी ने उस फर्म की ख्याति को बनाया होगा, मतलब गुडविल को बनाया होगा। और अब किसी एक साझेदार के चले जाने के बाद उस ख्याति पे पुराने साझेदारों का हक हो जाएगा। अब जाने वाला साझेदार यह चाहता है कि उसके जाने पे उसको उसकी पूंजी तो वापस मिले ही और साथ में उसको ख्याति के लिए अलग से कुछ पैसा भी दिया जाए और उस पैसे को देने का जिम्मा उन साझेदारों का है जिन्होंने लाभ अनुपात में अभिलाभ को दर्ज किया है। जैसे कि इस प्रश्न से यह साफ हो रहा है कि कुमार के जाने पे लाभ अनुपात में सिर्फ और सिर्फ लक्ष्य और मनोज को ही फायदा पहुँचा है। तो कुमार के हिस्से की जो भी ख्याति है, उस ख्याति का आने वाले समय में जो भी फायदा है वह लक्ष्य और मनोज को मिलने वाला है। तो पुराने साझेदारों को चाहिए कि वह जाने वाले साझेदार को ख्याति की रकम दें। तो चलिए अब समझना शुरू करते हैं ख्याति का मूल्य और रहने वाले साझेदार और जाने वाले साझेदार, इन दोनों के बीच में ख्याति के मूल्य की क्या चर्चा होती है। ख्याति को समझने के लिए उदाहरण आपके सामने है। केशव, निर्मल तथा पंकज का विभाजन चार अनुपात तीन अनुपात दो में होता है। निर्मल सेवानिवृत्त तथा ख्याति का मूल्यांकन बहत्तर हजार रुपए किया जाता है। देखिए, केशव, निर्मल और पंकज में से निर्मल नाम का साझेदार फर्म को छोड़ के जा रहा है। अब आप देखते हैं कि इनके जाने पे, निर्मल के जाने पे ख्याति का जो मूल्यांकन किया गया वह है बहत्तर हजार रुपए। केशव तथा पंकज भविष्य के लाभों को पांच अनुपात तीन में करने का निर्णय लेते हैं। आपके पास इस तरह के प्रश्नों को करने के दो तरीके हैं और प्रश्न आपसे चाहता है कि आप उन दोनों तरीकों को इसी प्रश्न में करके दिखाएँ। तो चलिए पहला तरीका सीखते हैं। पहला तरीका कहता है, जब ख्याति को इसके संपूर्ण राशि से दर्शाया जाए। मतलब ख्याति को किताबों में दिखाना है। बहत्तर हजार रुपए की जो ख्याति है वह तीनों ही साझेदारों ने मिल के कमाई है और अपने पुराने लाभ अनुपात में कमाई है। ख्याति एक संपत्ति है, मतलब एसेट है, और एसेट डेबिट से बढ़ाया जाता है। तो इसके लिए प्रविष्टि ऐसे होती है। ख्याति को डेबिट किया गया और तीनों ही साझेदारों को क्रेडिट किया गया उनके पुराने लाभ अनुपात में, जो कि चार अनुपात तीन अनुपात दो है। बहत्तर हजार के नौ टुकड़े करे जाएँगे, अर्थात आठ हजार, आठ हजार गुणा चार बत्तीस, आठ हजार गुणा तीन चौबीस, आठ हजार गुणा दो सोलह। ऐसा करने से आपने सभी साझेदारों को उनके हिस्से की ख्याति उनके खातों में पहुँचा दी है, जिसमें रिटायर होने वाला साझेदार भी शामिल है, जिसका नाम है निर्मल। अब निर्मल के जाने के बाद दो साझेदार बचे हैं, जिनके नाम हैं केशव और पंकज, जिनका नया लाभ अनुपात है पांच बटे तीन। अब इस बहत्तर हजार की ख्याति को जिसको आपने डेबिट करा था, आप उसको उतने ही मूल्य से क्रेडिट कर दीजिए और बचे हुए साझेदारों को डेबिट। बहत्तर हजार को पांच अनुपात तीन में आप बचे हुए साझेदारों को डेबिट कर दीजिए, जो पैंतालीस हजार और सत्ताईस हजार पाया गया। अब आप यहां पे ध्यान दीजिए, पंकज और केशव, केशव बत्तीस हजार से क्रेडिट और पैंतालीस हजार से डेबिट हुए, मतलब केशव तेरह हजार रुपए से डेबिट हो रहे हैं। हमने केशव से तेरह हजार रुपए ले लिए हैं और अब जो दूसरे साझेदार बचे हैं उनका नाम है पंकज। पंकज सोलह हजार से क्रेडिट और सत्ताईस हजार से डेबिट, इसका मतलब केशव ग्यारह हजार से डेबिट हुए। बचा हुआ एक ही साझेदार है जो है निर्मल। निर्मल को क्रेडिट हुआ चौबीस हजार और यह दोनों बचे हुए साझेदारों ने तेरह हजार और ग्यारह हजार निर्मल को दे दिए। यह हुई पहली विधि। अब हम सीखते हैं दूसरी विधि। दूसरी विधि में ख्याति के खाते का नाम नहीं लिया जाएगा और इस विधि के अनुसार आपको सिर्फ एक ही प्रविष्टि करनी है।
और इसके लिए आप सिर्फ़ एक मंत्र को याद कर लीजिए। जिस भी साझेदार को लाभ हुआ है, वह हो जाएगा डेबिट, और जो जाने वाला साझेदार है, वह क्रेडिट कर दिया जाएगा। अब जो लाभ कमा रहा है और जो घाटा करा रहा है, इस चीज़ की पुष्टि कैसे हो? इस चीज़ की पुष्टि होगी नए अनुपात में से पुराने अनुपात को घटा करके। जैसा कि आप जानते हैं, बचे हुए साझेदारों का नाम है केशव और पंकज। केशव का नया अनुपात है पांच बटे आठ, पंकज का नया अनुपात है तीन बटे आठ, और उनमें से पुराने अनुपात को घटाने के बाद हमको जो अभिलाभ अनुपात प्राप्त हुआ वह है तेरह अनुपात ग्यारह। और जाने वाला साझेदार जिसका नाम है निर्मल, उसका ख्याति का हिस्सा बहत्तर हजार में से तीन बटे नौ अर्थात चौबीस हजार है। तो निर्मल को चौबीस हजार रुपए मिलने चाहिए और बाकी के बचे हुए साझेदारों से यह चौबीस हजार उनकी अभिलाभ अनुपात से निकलने चाहिए। तो देखते हैं क्या प्रविष्टि तैयार होती है। देखिए, जो बचे हुए साझेदार हैं वह इन चौबीस हजार को तेरह अनुपात ग्यारह में अपने आप को डेबिट करा रहे हैं और जाने वाला साझेदार जिसका नाम है निर्मल, वह हुआ क्रेडिट। दोनों ही विधि में सभी साझेदार उतने ही मूल्य से डेबिट और क्रेडिट हुए। बस विधि दो याद रखनी है। प्रश्न जिस तरह की विधि से आपसे बात करे, आपको हल भी उसी विधि से करना है। तो विद्यार्थियों, आज के चरण में हम यही कर रहे हैं और आपसे निवेदन है कि इसी तरह के प्रश्न अपनी पाठ्य पुस्तक में से आप सभी अभ्यास करें। धन्यवाद।